रात को सोते समय सिर्फ दो इलायची लेकर के अपने मुट्ठी में बंद करके सिर्फ तीन बार इस नाम को बोलना है और सो जाना है। जिस भी स्त्री का आप नाम लीजिएगा उस समय वह स्त्री सुबह होते होते आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी, आपसे मोहब्बत करने लगेगी, आपसे प्यार करने लगेगी और आपके आगे पीछे घूमना शुरू कर देगी। मेरे प्यार भक्तों, सिर्फ दो इलायची, सिर्फ दो इलायची आपको अपने मुट्ठी में पकड़ना है और यह तीन नाम बोलना है और सो जाना है। इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना है। यह चमत्कारी vashikaran totka है या आजमाया हुआ vashikaran totka है। यदि आप अपने प्यार को पाना चाहते हैं, चाहते हैं कि रूठा हुआ प्यार पल भर में मान जाए, खोया हुआ प्यार, जो प्यार आपको छोड़कर गया है वापस आपके पास आ जाए, आपको छोड़कर नहीं जाए, तो सिर्फ एक बार आप इस vashikaran totka को जरूर कीजिएगा। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि अपने प्यार को पाने के लिए, प्यार को लेकर परेशान हैं। वो सोचते हैं कि हम क्या करें, कैसे अपने प्यार को अपने वश में करें ताकि प्यार हमारे बगैर एक मिनट भी नहीं रह पाए। तो अब आपको निराश होने की ज़रूरत नहीं है, रोना धोना नहीं है। सिर्फ एक बार आपको ये vashikaran totka करना है। जिसके प्यार में आप तड़पते हैं दिन रात, वो भी आपके प्यार में तड़पेगा। बस आप ये vashikaran totka कर लीजिए। करना क्या होगा, सिर्फ दो इलायची लेकर के रात को सोते समय अपने मुट्ठी में पकड़ना है और इस तीन नाम को बोलना है और अपने प्यार का नाम लेकर के, उस स्त्री का नाम लेकर के सो जाना है। और चमत्कार देखिएगा, सुबह से ही वह स्त्री, वह प्यार आपके वश में होकर के खुद आपसे बात करने आएगा, खुद आपसे मिलेगा, आपके बगैर नहीं रह पाएगा, आपके आगे पीछे घूमेगा। तो आइए बताते हैं आप सभी को कि इस vashikaran totka को कैसे करना है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी vashikaran करके थक चुके हैं, प्यार को पाना चाहते हैं, प्यार को हासिल करना चाहते हैं, लेकिन प्यार वश में नहीं होता है। तो उन लोगों के लिए सबसे आसान ये vashikaran totka है। मेरे प्यार भक्तों, मेरे बताए हुए vashikaran totka से लाखों लोगों का काम होता है, उनका प्यार मिलता है, हमें खुशी प्राप्त होती है कि हमारे बताए हुए vashikaran totka से उनका प्यार मिल जाता है। कुछ कुछ ऐसे मेरे भक्त हैं जो कि vashikaran करने में, समझने में कहीं ना कहीं गलती कर देते हैं और बोलते हैं गुरुजी मेरा काम नहीं हुआ। तो अब घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस वीडियो में आज मैं vashikaran का एक ऐसा विधि बताने जा रहे जा रहा हूं जो कि करते हैं वह स्त्री आपसे कितना भी दूर क्यों ना हो, वो आपको जानती हो या नहीं पहचानती हो, कोई बात नहीं है, सिर्फ एक बार करते हैं खुद ब खुद आपके पास आकर आपसे बात करेगी, मिलेगी, आपके बगैर नहीं रह पाएगी। चलिए बताते हैं।
सबसे पहले आपको दो इलायची लेना है। क्या लेना है? दो इलायची। इलायची लेने के बाद में सबसे पहले इसको करना क्या है, पानी से धो देना है, साफ कर देना है। ध्यान दे, vashikaran को समझे। कम से कम यहाँ से वीडियो को लगातार लास्ट तक जरूर देखें ताकि vashikaran आप सही से समझ ले और सही से vashikaran करें और आपका प्यार आपके वश में हो जाए, ठीक है ना। ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले दो इलायची ले करके आप क्या कीजिएगा, पानी से धो करके साफ कर दीजिएगा सही तरीके से। जैसे ही पानी से इसको धोइएगा, आप क्या कीजिएगा, धूप में कम से कम एक मिनट के लिए इसको रख दे ताकि सूख जाए। उसके बाद में आप क्या कीजिएगा, ध्यान से देखिएगा, जिस भी स्त्री को अपने प्यार में पागल दीवानी बनाना चाहते हैं, जिस भी पुरुष को अपने प्यार में तड़पाना चाहते हैं, चाहते हैं कि आपका प्यार आपके बगैर नहीं रह पाए, यदि आप चाहते हैं कि जो प्यार आपको छोड़कर गया है वापस आ जाए, आपके लिए तड़पे, आपके पास रात दिन फोन करे, तो सिर्फ एक बार आप उसका नाम बोल करके इस दोनों लवंग के ऊपर में फूंक लगा दीजिएगा, दोनों इलायची के ऊपर फूंक लगा दीजिएगा, सॉरी, ठीक है ना। जैसे ही इलायची के ऊपर में फूंक लगाइएगा, आप क्या कीजिएगा, ध्यान से देखिएगा, इस दोनों इलायची को उसी समय दिन में करना है ये, और उसी समय इस इलायची को अपने तकिए के नीचे रख लेना है और छोड़ देना है। जैसे ही रात को खाना पीना खा करके आप सोने जाइएगा, ध्यान दीजिएगा कि आपके घर के अगल-बगल का सभी लोग खाना पीना खाकर सो गया है, उसी समय अपने पैर हाथ को धो दीजिएगा सही तरीके से और कोई साफ कपड़ा धारण कीजिएगा। अपने शरीर पे इत्र लगा लीजिएगा और दो चार अगरबत्ती जला करके अपने सोने वाले कमरे में उसको लगा दीजिएगा और रूम बंद करके अकेले में इस vashikaran totka को कीजिएगा। सोते समय दोनों इलायची को पास में आपको निकाल लेना है, अपने सामने बेड पे रखना है या अपने हाथ में रखना है। पूरब दिशा की ओर आपको घूम जाना है और जिस भी स्त्री को, जिस भी प्यार को पाना चाहते हैं, उसका चेहरा अपने मन में एकदम सच्चे मन से बसा लीजिएगा। ऐसा लगना चाहिए कि वह स्त्री, वह प्यार आपके मन में है, दिलो दिमाग में है, उसको याद करता रहना है, ठीक है ना। जैसे ही इतना आप कीजिएगा, दोनों इलायची के ऊपर में इस प्रकार से उंगली को फेरना है, हाथ को फेरना है और हाथ फेरते फेरते आपको क्या करना है, इस तीन नाम को बोलना है। कौन सा तीन नाम है? सबसे पहले वह नाम है, ध्यान से देखिएगा, कामदेव गुरु। क्या नाम है? कामदेव गुरु। दूसरा नाम है कामाख्या देवी। तीसरा नाम है वो स्त्री का नाम, ठीक है ना, जिसको अपने प्यार में तड़पाना चाहते हैं। कामदेव गुरु, कामाख्या देवी और उसके बाद में प्यार का नाम यानी कि स्त्री का नाम, ठीक है ना। जैसे ही तीन नाम बोलिएगा, इस इलायची के ऊपर में फूंक लगा दीजिएगा सच्चे मन से, विश्वास के साथ में, ठीक है ना।
जैसे ही फूंक लगा दीजिएगा, आप लगातार इसी प्रकार से यह तीन नाम बोलते रहें। कम से कम 108 बार आपको ये बोलना है और उस समय कोई भी आपसे बात करने आए, रोके टोके, आपको ध्यान को भटकाना नहीं है, ठीक है ना, लगातार करना है। जैसे ही 108 बार बोल करके इस पर फूंक लगा दीजिएगा, आपका काम हो जाएगा। आप सो जाइए, चमत्कार देखिएगा, सुबह से ही वह स्त्री, वह प्यार आपके लिए बेचैन हो जाएगा और खुद आपके आगे पीछे घूमेगा, आपको पाने के लिए हमेशा तड़पेगा, आपसे मिलना चाहेगा, 24 घंटे आपके प्यार में डूबा हुआ रहेगा। अब क्या कीजिएगा, ध्यान से देखिएगा, एक जो इलायची है उसी समय आप अपने घर के मेन चौखट जो होता है चौखट, वहाँ पे मिट्टी को कोन करके दबा दीजिएगा, ठीक है ना। और एक जो इलायची है सुबह होने का इंतज़ार कीजिएगा, अपने सर से सात बार उल्टा घुमा करके उस स्त्री का सात बार नाम बोल करके उस स्त्री के छत या छप्पर या घर के कंपाउंड में फेंक दीजिएगा। ऐसे समय में जिस समय में कोई देखे नहीं, कोई टोके नहीं, चमत्कार देखिएगा, वही स्त्री एकदम बेचैन होकर आपसे बात करने के लिए, आपसे मिलने के लिए खुद आपके पास आएगी, आपके लिए तड़पेगी, आपके बगैर नहीं रह पाएगी। ये जो vashikaran totka है बहुत ही चमत्कारी है, पावरफुल है, आजमाया हुआ है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि सोच रहे होंगे कि हमारा प्यार जो है हमसे बहुत दूर है, उसका घर बहुत दूर है, हम कैसे करें। मेरे प्यार भक्तों, आप जैसे ही इसको अपने घर में दबाए हैं एक को, तो आप इसको सात दिन के भीतर भीतर में कर सकते हैं, उस प्यार के घर के भीतर फेंक सकते हैं। ये नहीं कि उसी दिन फेंकना है, उसके कल होते नहीं फेंकना है, नहीं, सात दिन के भीतर भीतर में आपको फेंक देना है, आपका काम हो जाएगा। प्यार जहाँ भी रहेगा आपके लिए बेचैन हो जाएगा। यदि आपको समझने में दिक्कत हुआ है नीचे कमेंट कीजिएगा, हम आपकी फ्री सेवा मदद करेंगे। यदि आप हमारे चैनल पर अभी तक नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल घंटी को जोर दबाइएगा ताकि हम जितने उड़ाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा।